नमस्ते इंडिया देखें घर्मी, दूप, मिट्टी और ये पॉलुशन में हम अपने आपो कितना भी कवर क्यों ना कर ले मगर ये जो पॉलुशन के जो बैक्टेरिया होते है वो कही ना कही हमारे स्कीन को नुकसान तो पहुंचाता ही है और ये जो पॉलुशन के जो बैक्टेरिया होते है वो हमारे स्कीन पर अलग-अलग तरह की ऐलर्जी पैदा करते है इसी में से एक है ऐलर्जिक कंजक्टिवाइटिस यानि कि अगर हम आम भाशा में बोले तो हम अकसर यही बोलते है कि आँख आई है जब भी आँख आती है तो ये जो पॉलुशन के जो बैक्टेरिया होते है वो हमारे आँखों में एलर्जी पैदा करते है और उसकी वज़े से आँख लाल हो जाती है और साथी में आँखों में से पानी भी निकलने लग जाता है खुझली भी होती है सूजन भी होते हैं बहुत दर्ड भी होता है देखे इसका कोई AIDS से कोई लेना देना नहीं है ये जो chaunective artist है वो किसी भी उमर के व्यक्ति को हो सकती है हालाकि ये फैलता तो नहीं है मगर अक्सर ये दिखा गया है कि जिसको भी ये conjunctivitis होता है यानिकि जिसकी आँख आती है उसका जो energy होती है वो आम तोर पर दोनों आखों में ही हो जाती है उनको देखे इससे बाचा तो नहीं जा सकता है मगर इससे हम जल से जल छूटकारा पाने के लिए कुछ गरेल नुस्खों का इस्तमाल हम कर सकते हैं सबसे पहरे तो आता है ठंडी सिकाई देखे ठंडी सिकाई करने से आपको ना एक तो सूजन में मदद मिलेगी और खुजली भी आ आपको ऐसा करना है कि एक मलमल का कपड़ा लेकर उसमें ये कपड़े को आपको ठंडे पानी में डुबाना है फिर नीचोड़कर अपने आखों पर ठंडी सिकाई करनी है आपको ये सिकाई 15-10 मिनिट तक आप कर सकते हो यहां पर आपको ये ध्यान देना है कि अलग-अलग आखों में आप अलग-अलग कपड़ा और अलग-अलग पानी का इस्तमाल करिये जिसे कि आप इंफेक्शन फैलने से आप रोग सकते हो आपको दोनों आखों में अलग-अलग कपड़े का इस्तमाल करके आपको ठंडी सिकाई करनी है देखे गुलाब जल जो है वो एंटी काम करता है आप अखों को निकाल फेकता है, तो आप इस दौरान आपकी आझा में तो आप गुलाब जल भी अपने आखों में डाल सकते हैं देखें, aloe vera gel है, उसके बहुत सारे फाइदे हैं, हाला कि उसको आखों के अंदर तो नहीं डाल सकते हैं, मगर जब भी आखाती है, तब इसको आखों के आसपास के एरिये में लगाने की सला दी जाती है देखें ऐलोविरा जेल में एंटी वायरल गूण भी होते हैं और एंटी बैक्टेरियल गूण भी होते हैं जिसे कि जो आँखाने पर जो बैक्टेरिया की वज़़से सूजन हो जाती है आपको इसमें राहत मिल सकती है तो आप ऐलोविरा जेल का भी इस्तमाल यहां पर कर सक काली चाय जो होती है वो भी आपको आँखाने पर यारि की आपको राहत दिला सकती है देखें यहां पर इसको इस्तमाल करने के लिए आपको ना काली चाय का टी बैग लेना है फिर उसको पानी में डिशूज कर देना है फिर आपको 5-10 मिर्ट तक इसको अपने आँखों पर लगाया रखना है यहां पर आप ग्रीन टी बैग का भी इस्तमाल कर सकते हो जिसे की आँखों में राहत मिल सकती है